हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPSI का जो है पीईटी का आपके एडमिट कार्ड आ चुके हैं फर्स्ट फेज़ के, और पेट का जो आपका फिजिकल होना है वो कल से स्टार्ट है। कल से आपका फिजिकल जो है स्टार्ट है। पाँच तारीख से सात तारीख तक जो आपके फर्स्ट फेज़ के कैंडिडेट थे उनका फिजिकल जो है होने जा रहा है। और फिजिकल के लिए आपको क्या-क्या चीज़ें लेके जानी है वो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको बता देता हूँ आपको क्या-क्या लेके जाना है। तो जैसे कि ये एक मेरे पास एक कैंडिडेट का एडमिट कार्ड है, इसके अंदर आप देख सकते हैं कैंडिडेट के लिए महत्वपूर्ण निर्देश। इसके अंदर इस प्रवेश पत्र के बिना कैंडिडेट को शारीरिक दक्षता परीक्षा में शामिल नहीं होने दिया जाएगा। यानी कि ये जो एडमिट कार्ड है इस पर ये साइड मर साइड में राइट हैंड साइड कॉर्नर पर एक आपके फ़ोटो के लिए होगा, वहाँ पर आपको कलर्ड फ़ोटो लगानी है, ब्लैक एंड वाइट फ़ोटो नहीं लगानी, कलर्ड फ़ोटो लगानी है। और सेकंड पॉइंट में क्या लिखा है, शारीरिक दक्षता परीक्षा के समय प्रयोग हेतु उभयार्थी अपना एक रंगीन पासपोर्ट साइज फ़ोटो अवश्य साथ लेकर आए। यानी कि फ़ोटो भी आपको साथ लेकर जाना है और एक फ़ोटो आप इस पर चिपका लीजिएगा एडमिट कार्ड पर अपने। तीसरे पॉइंट में लिखा है, प्रवेश पत्र पर अंकित तिथि, समय तथा एवं स्थान में साधारणतः कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। जो आपका वेन्यू दिया गया है, जो आपकी पी-, जो आपकी पीएससी दी गई है, उसमें कोई भी बदलाव नहीं किया जाएगा, ये इन्होंने पहले ही बता दिया है। फोर्थ पॉइंट के अंदर आप देख सकते हैं, प्रवेश पत्र डाउनलोड करने के पश्चात अभ्यर्थी द्वारा कार्रवाई की जाएगी। प्रवेश पत्र के निर्धारित स्थान पर फोटोग्राफ चिपकाएं, जैसा कि इसने बोल भी रखा है, फोटोग्राफ आप चिपका लीजिएगा। प्रवेश पत्र में अंकित घोषणा को अपने हस्तलेख में भरकर दिनांक सहित सुस्पष्ट हस्ताक्षर करें। यानी कि ये इसका नीचे एक डिक्लेरेशन फॉर्म है, ये आपको खुद पढ़ना है और यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर करना है। थर्ड पॉइंट में क्या बोल रहा है, कैंडिडेट को मूल प्रवेश पत्र शारीरिक दक्षता परीक्षा केंद्र पर जमा होगा। यानी कि ये जो आपका एडमिट कार्ड है ये जमा कर लिया जाएगा वहीं पर। तो आपको इसकी दो कॉपी निकालनी है, एक अपने पास रखनी है और एक वहाँ पर जमा हो जाएगी। आपको इस प्रक्रिया में प्रवेश पूर्णतः औपबंधिक है तथा पात्रता की किसी शर्त या अन्य किसी कारण से विधि सम्मत ना हो पाए जाने की स्थिति में आपका अभ्यर्थी किसी भी स्तर के निरस्त कर दिया जाएगा। यानी कि आपके पास अगर कुछ भी नहीं होता है, इन चीज़ों में से आप नहीं लेके जाते हैं, तो आपका कैंडिडेचर जो है निरस्त कर दिया जाएगा, आप वहीं पर फेल कर दिए जाओगे। छठे पॉइंट के अंदर क्या बात कही गई है, कैंडिडेट को परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए प्रवेश पत्र के साथ मूल आधार कार्ड, पैन कार्ड, मूल मतदाता पहचान पत्र और पासपोर्ट और ई ड्राइविंग लाइसेंस में से कोई एक पहचान पत्र लाना है। इसके अलावा कोई भी पहचान पत्र आपका नहीं चलेगा, ये इन्होंने बता दिया है, ये आप देख सकते हैं। इसके अलावा आप अगर आप कुछ भी लेके जाएंगे, पासपोर्ट अगर लेके जाएंगे तो पासपोर्ट भी इसके अंदर लिखा हुआ है, राशन कार्ड और दसवीं की मार्कशीट ये सब आप लेके जाएंगे तो वो नहीं चलेगा, इन्होंने लिख दिया है। सेवन्थ पॉइंट के अंदर इन्होंने बताया है कि बॉयज़ की जो है वो 4.8 किलोमीटर 28 मिनट में है और गर्ल्स की जो है 2.4 किलोमीटर 16 मिनट के अंदर है। सेवन पॉइंट के अंदर। एट पॉइंट की हम बात करते हैं तो जो आपको चक्कर लगाने हैं, जैसे 400 मीटर का आपका एक चक्कर होगा, ऐसे ट्रैक होगा एक, तो उन चक्करों की गणना, जैसे जो गर्ल है उनको छः चक्कर लगाने हैं और जो बॉयज़ हैं उनको बारह चक्कर लगाने हैं, तो ये चक्कर आपको खुद ही गिनने होंगे, ये बोल दिया है। कोई भी आपको वहाँ पर नहीं बताएगा कि आपके इतने चक्कर हो गए या आपके अब इतने चक्कर हो गए, ये आपको खुद ही गिनना है। इसके अंदर लिखा हुआ, अभ्यर्थी अपने हित चिकित्सक से अपने स्वास्थ्य, हृदय, रक्तचाप की जांच करा लें, यानी कि आप अपना फिजिकली चेक करा लीजिएगा। अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है फिजिकल के दौरान तो डिपार्टमेंट उसके लिए कोई भी जिम्मेदार नहीं है, अगर आपको कोई भी वहाँ पे दिक्कत हो जाती है तो इन्होंने पहले ही बता दिया है। शारीरिक दक्षता परीक्षा में सफल होने का अर्थ यह नहीं समझा जाएगा कि अभ्यर्थियों को पक्की नौकरी मिल चुकी है, यानी कि इन्होंने बताया कि लास्ट में भी एक मेरिट लगेगी, उसके आधार पर ही आपकी नौकरी पक्की मानी जाएगी। इलेवेंथ पॉइंट के अंदर परीक्षा केंद्र पर मोबाइल फ़ोन, इलेक्ट्रॉनिक वगैरह आप नहीं ले जा सकते। आपको अगर ले जाना है तो आप अपने किसी साथी को ले जाइएगा, अपने घर वालों में से उस, उनको बाहर दे दीजिएगा, अंदर नहीं ले जा सकते। शारीरिक दक्षता परीक्षा के संबंध में यदि अभ्यर्थियों को आपत्ति हो तो निर्धारित पत्र भरकर वह परीक्षा के दिन ही परीक्षा दल के समक्ष अपनी आपत्ति दर्ज करा सकता है। किसी अन्य माध्यम से अन्यत्र स्थान पर अथवा बाद में किसी बाद में किसी तिथि पर प्रस्तुत की गई आपत्ति को निर्धारित परीक्षा तिथि, समय एवं परीक्षा केंद्र में परिवर्तित संबंधित कोई अनुरोध स्वीकार नहीं किया जाएगा। यानी कि अगर आपको कोई एडमिट कार्ड में दिक्कत है, अपने वेन्यू में दिक्कत है, तो आप उसी दिन जिस दिन आपका है जाकर बड़े अधिकारी के पास जाकर उसको चेंज करा सकते हैं। आपका जो वो टाइम दिया गया है उसके बाद आपके किसी भी बात को सुना नहीं जाएगा। थर्टीन पॉइंट ये आपका दिया गया है। शारीरिक दक्षता परीक्षा में विहित मानक प्राप्त ना कर सकने वाले असफल होने जाने वाले विद्यार्थियों को दूसरा मौका नहीं दिया जाएगा। यानी कि अगर आप एक बार रनिंग में फेल हो गए तो आपको सेकंड मौका नहीं दिया जाएगा, आप वहीं पर फेल हो जाएंगे और इस भर्ती से बाहर निकल जाएंगे।
फोर्टीन पॉइंट आपका क्या था, नियत समय एवं दिनांक पर परीक्षा में सम्मिलित होने में असफल होने वाले, ये आपको मैंने बता दिया। फिफ्टीन पॉइंट आप देखते हैं, इस परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए अभ्यर्थियों को कोई यात्रा भत्ता नहीं दिया जाएगा, यानी कि आपका सेंटर कहीं भी पड़ा है, आपको खुद अपने पैसे से जाना होगा, आपको कोई ट्रैवल अलाउंस यहाँ पर नहीं दिया जाएगा डिपार्टमेंट की तरफ से, जैसे रेलवे देती है अपने पास, ऐसे इसमें नहीं है। Last point, second last point देखते हैं, कोविड के दृष्टिगत शासन द्वारा जारी दिशा निर्देश को अनुपालन सुनिश्चित किया जाएगा, यानी कि वहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग वगैरह का आपका पालन कराया जाएगा आपसे। लास्ट पॉइंट में लिखा हुआ है, अभ्यर्थी यथासंभव उपयुक्त चिकित्सा विशेषकर हृदय रोग विशेष से अपने हृदय तक रक्तचाप की जांच कराकर चिकित्सा की राय अनुसार अपने स्वास्थ्य को दृष्टिगत रखते हुए शारीरिक दक्षता परीक्षा में अपनी पूर्ण व्यक्तिगत जिम्मेदारी पर ही भाग ले, यानी कि आपको अपनी जिम्मेदारी पर ही भाग लेना होगा। वहाँ पर आपके साथ जो भी कुछ होगा वो आप उसके जिम्मेदार खुद होंगे। यदि किसी अभ्यर्थी को शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान स्वास्थ्य संबंधित आकस्मिक समस्या आती है तो उसके लिए बोर्ड पर कोई अन्य जिम्मे बोर्ड की कोई जिम्मेदारी नहीं है, ये इन्होंने बोल दिया है। तो मेनली इसके अंदर आपको अपना आधार कार्ड लेके जाना होगा। आधार कार्ड आप लेके जाइए और इसके एडमिट कार्ड के आप दो प्रिंट निकलवा लीजिए, एक को आप अपने घर पर रख दीजिए और एक को आप फ़ोटो चिपका कर फिजिकल के लिए लेने चले जाइए। और हाँ, एक फ़ोटो भी आप चिपकाने के बाद एक अपने साथ लेके चले जाना एक फ़ोटो। और आधार कार्ड जो है अपना ओरिजिनल ही लेकर जाएं, फ़ोटोकॉपी फ़ोटोकॉपी कोई भी आधार कार्ड की ना लेके जाएं, वो मान्य नहीं है। ओरिजिनल ही ये जो डॉक्यूमेंट लिखे गए हैं ये ओरिजिनल ही आपको लेके जाने हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.